हम हमारे पास से कितने भी भागने की कोशिश करें पर भाग नहीं सकतें कभी ना कभी उसे कन्फरंट तो करना ही पड़ता है ये करने में हमें चाहने वाला हमें हेल्प कर सकता है इसे एक beautiful सी theme के साथ आज़ के हमारी movie Angel Eyes जो 2001 की एक romantic Hollywood movie है ये आती है इसमें दो stranger बहुत ही अजीब से conditions में मिलते है इन तोनों के past life के बारे में secrets है अब आगे क्या होगा ये हम explanation में जानेंगे स्टार्ट करने से पहले में आप सब से request करता हो अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो ब्लीज लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बिना किसी देरी के explanation स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है और हमारी main character जिसका नामे शैरान एक police officer है ब्रीज पर एक बड़ा हदसा हुआ था इसमें एक आदमी को help कर रही थी इसके बाद ब्रीज के इस हदसे को एक साल गुजर चुका है हमें हमारा और एक main character दिखाया जाता है जिसका नामे catch catch रस्ते से जा रहा था तो उसने देखा कि एक आदमी अपनी गाड़ी में चावी छोड़ कर चला गया है उसे help करने के लिए उससे ओचावी निकाल लेता है तो उस आदमी का wait कर रहा था वो आदमी जब वापस आया तो उसे लगा catch उसकी गाड़ी चुराने वाला था इस वज़य से उससे fight कर रहा था और catch कहता है मैं सिर्फ तुमारी help करना चाहता था इसी के parallel में हम फिर से शेरान को देखते हैं वो एक date पर आई हुई थी date पर as a police officer उससे क्या क्या question पूछे जाते हैं इसकी frustration वो बता रही थी वो कहती हैं सब लोग मुझसे पुछते हैं क्या मैंने किसी को मारा है पर कोई नहीं पूछता क्या मैंने किसी को save किया है dating करना उसे अच्छा नहीं लगता तो जल्दी से घर आ जाती है नेकसिन में हम कैच को उसकी building में देखते है उसके एक neighbor ने घर की चावी घर के बाहर ही रखी थी कोई भी घर में अंदर आ सकता है इसके बारे में उन्हें बता देता है उसकी neighbor और neighbor का बेटा ये दोनों घर में अकेली रहते है उसकी neighbor उसे thank you कहती है उसने पूछा अगर तुम चाहो तो मेरे साथ hangout कर सकते हो कैच किसी भी type के relationship में interested नहीं था तो वहाँ से चला जाता है इसके बाद नेकसिन में हम देखते है शारन को उसके brother ने बुलाय था तो उसके पास सोचली की उसका brother कहता है हमारे parents फिर से शादी करे है ये बाद शारन के लिए बहुत याजीब थी उसकी mother और father में हमेशा से जगड़े होते रहते थे brother ने कहा कि वो चाहते है कि तुम भी वहाँ आओ शारन उसके father की नहीं जम थी वो गुशती है कि father भी यहीं चाहते है कि मैं वो attend करू उसका brother कहता है हम उस्वर बात कर रहे है उसका brother actually अभी भी अपने father से डरता है इस बात पर शारन को बहुत đã गुशा आ गया उसे लगता है कि अपने फादर को ले कर उसने जो भी किया वो ठीक किया था उसका ब्रदर भी गुसा हो गया और निकल जाने के लिए कहता है शारुन इन सब चीजों से बहुत ही गुसा थी जब वो एक क्रिमिनल को पकड़ने के लिए जाती है तो बहुत ही ज़ादा अग्रेसिव थी ये क्रिमिनल भी उसे गालिया दे रहा था शारुन के पार्टनर ने उसे का तुम आज बहुत ही गुसा हो अपने गुसे पर कंट्रोल करना सीखो शारुन इसे इग्नोर कर दे दिया अगली दिन जब वो अपने को वरकर्स के साथ ब्रेकफास्ट कर रही थी तब आजाना इसे कुछ गुंड़या आए इन्होंने इन पर गोलिया चलाना स्टार्ट कर दिया शारुन बच गए और इनका पीछा करने लग जा दिया ये जो भी हुआ ये सब स्ट्रीट के सामने से कैच ने देखा एक मुमेंट पर शारुन और कैच इन दोनोंने एक दूसरे को नोटिस किया था शारुन क्रिमिनल्स को चेस करते करते एक सुमसान जगा तका के वहाँ पर क्रिमिनल उस पर पीछे से हमला कर देता है उसे मार डालता तबी कैच ने उसे बचा लिया वो उसके लिए बहुत ही थैंक्फुल थी इसके बाद हम देखते हैं कैच अपनी मदर की तरह एक लेड़ी के पास आया वो उसे कहता है कि मैं आज एक लड़की से मिला वो पुलिस ओफिसर है इस लेड़ी को यह सब सुनकर बहुत ही अच्छा लगा कैच हमेशा इस लेड़ी का बहुत खैल रखता है रात में शेरन अपने फ्रेंज के साथ बाहर में थी उसे ज़रा अंगमफटेबर लगा और वो वाश्रूम चली गई आज उस पर गोली चली थी पर वेस्ट की वज़े से वो बच गे सब चीजों की वज़े से वो डिस्टब हो चुकी है जब फेसे वापस आई तो कैच उसका वेट कर रहा था शेरन की उसने जान बचाए तो as a thank you उसने उसे बाहर में बुलाया हुआ था ये एक दुसरे को अपना नाम बताते है शेरन पुछती है कि तुमने इस सब किया क्यों मेरी जान बचाने के लिए तुमने अपनी जान दाओ पर लगा दिये वो कहता है कि उस मुमेंट में मैं कुछ भी सोच नहीं सकता था मुझे जो लगा वो मैंने कर डाला और वैसे भी तुमारी जॉब में तुम हमेशा यही चीज तो करती हो strangers को बचाना मुझे लगता है कि फुलिस को और भी जादा क्रेडिट देना चाहिए वो बहुत सारे लोग की जान बचाते है catch इस तरह से सोचता है कि शारन को अच्छा लगा उससे कहती है तुमें भी कॉप बन जाना चाहिए वो कहता है मैं हैट में अच्छा नहीं दिखूंगा यह दोनों इस पर बहुत हसे है इसके बाद यह दोनों जब बहार आए तो शारन पुछती है अगर तुम जाहो तुमें तुमें लिव दे सकती हो catch ने कहा मुझे चलना ही अच्छा लगता है उसे लग रहा था कि शारन ट्रंक है वो गयती कि ऐसा कुछ भी नहीं उसे फोर्स करकर अपने साथ लेकर गई catch शारन को ही देख रहा था वो बुछती कि ऐसे क्यों देख रहे हो वो कहता है तुम विदाउट यूनिफॉर्म नॉर्मल लोगों की तरह कैसी लोगों की यह में इमेजिन कर रहा था शारन कैच को डारेक्टली उसके घर लेकर आई वो उससे कहती है कि आज जोबे हुआ उसके बारे में सोचना बन नहीं कर सकती है यह उसके लिए बहुत ही ट्रामेटिक था वो यह सब छोड़ कर किसी और चीज़ के बारे में बात करना चाहती थी कैस ने कहा इशायद हमारा मिलना तरह था वो गहती कि ऐसा क्यूँ इसके पीचे क्या लॉजिक हो सकता है कैस कहता है हमारे ब्रेंड में अलग-अलग वेउस होती है हमें जो लोग अच्छे लगते है हम उनके पीचे खीचे जले आते है इन्होंने हैंग आउट किया इसके बाद कैस घर जा रहा था जाने से पहले एक दुसरे को किस कर लेते है घर जाते वग रस्ते से होते हुए कैच अचानक से रस्ते में फ्रीज हो गया था उसके उपर गाड़ी के लाइट साय तुसे अपने पास्ट के बारे में याद आ रहा था उसका अब एक बहुती डेंजरस एक्स्पिरियंस है इसके बारे में हमें आगे पता चलेगा अगले दिन शेरन अपनी मदर से मिलने के लिए आई उसकी ब्रदर की वाइफ घर से निकल ही रही थी उसका हाल उससे पूछ लेती है उसके ब्रदर की वाइफ ने का तुम्हें भी तुम्हारे पैरेंस के शादी में आना चाहिए सबको अच्छा लगेगा शेरन मदर से मिलकर पुछ ती है या जानक से ये सब क्या चल रहा है आप दोनों फिर से शादी क्यों करना चाहते हो मदर गहती है हम इस मैरेज के लिए फिर से एफ़स लेना चाहते है एक नई शुरुवात करना चाहते है शेरन को ये बात सही नहीं लगती फाडर ने कब भी एक दूसरे से बात नहीं कि चाहते थी उसे किसी के सहारे की जरूरत तो उसनी कैज को कौल कि अगली सुबह ब्रेकफास्ट पर डेट के लिए जाने वाले थे सुबह हुई तो शारन बौहत एक्जॉस्टेट थी वह रात भर सुझ नहीं पाई वह देट गैंसल कर देती है पर अल्डेडी कैज वहाँ पहुच चुका था शैरन नहीं आई तो गुसा हो गया वो उससे कहता है कि जब तुम किसी को भी डेट देती हो तो सामने वाले आदमी को उसका पूरा शेडूल चेंज करना पड़ता है तुम्हें इस तरह से नहीं करना च करता है उससे बुछती कि तुम करते क्या हो वह इसके बारे में कैज उससे कुछ भी नहीं बताता उसने उससे बहुत सारे परसनल क्वेशन पूछे वह कैज कुछ भी बता नहीं रहा था उस पर चीड़ गई कहती है तुम अगर मुझे कुछ भी बताओ के नहीं तो हम यह मेरी एक ही कंडिशन है कि अब से इस मुमेंट से तुम मुझे जानना स्टार्ट करो बास्ट के बारे में कुछ भी बताना नहीं चाहता इस बात पर इन दोनों में जगड़ा हो गया और कैज वहा से चला जाता है शानन बहुत इंडरस्टेट थी तो उसका पीछा करते करते उसके घर तक आगे कैज की घर में आकर देखा तो कुछ भी फरनीचर रगरा नहीं था वो बुझती कि तुम ऐसे यह से रह सकते हो कैज कहता है सारे बास्ट के बारे में भुलाकर वो फेसे जिरो से स्टार्ट करना चाहता है उसे बाकी चीजों के बारे में पता नहीं पर एक चीज वो फर्मली जानता है शैरन के लिए उसकी स्ट्रॉंग फिलिंग्स है इस सब के बारे में शैरन ने अपने कोवरकर को बताया कोवरकर को कैज के बारे में कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं मिलती कहता है तुम्हें केरफुल रहना चाहिए नेकसिन में कैज फिर से और लेडी के बास आया हुआ था वो कहता है कि शारन मुझसे मिलने के लिए आई थी ये लेडी उसके लिए खुश है कैज ने का वो मुझ पर जरा नाराज है वो कहती है उसे सौरी कह देना कैज कहता है कि मेरी कोई भी गलती नहीं थी इस लेडी ने का फिर भी सौरी कह दो जब भी आदमी सौरी कहते है तो लड़कियों को बहुत अच्छा लगता है कैश ने बहुत सोचा रात में तीन बजे उसे कॉल करता है कहता है कल हम डेट पर जा सकते है ये मौर्निंग में ही मिले ब्रिकफास्ट किया उसके बाद पुरा दिन पिकनिक के लिए चले जाते है एक ब्यूटिफुल के लेक के बास आये हुए थे कैश कहता है कि चलो हम स्विमिंग करते है शारन जरा कत्रा रही थी तो कैश हाइट बर गया वहाँ से जम करता है शारन भी उसके पीछी बीच आके ये पानी में किस करते है और फिर इंटिमेट हो गए नेक सिन में कैश अपने हॉलवे में एक छोटे लड़के को खेलते होए देखता है उसे फिर से अपनी मेंमरी जाए और वो डिस्टब हो गया था शारन को कौल आया उसके ब्रदर ने उसकी वाइफ को बहुत मारा था उनके नेबस ने पुलिस बुलवाई थी शारन के फादर की तरह ही उसका ब्रदर भी अपनी वाइफ को मारता है इस बात से वो बहुत जादा गुस्सा हो गए उनके ब्रदर की वाइफ से बात करती है कहती है जो भी हुआ मुझे सच सच बता दो ब्रदर की वाइफ ने का कि इतना बड़ा इश्यू नहीं है वो सिफ ज़रा गुस्सा हो कया था वैसे भी उसे बहुत बुरा लग रहा है शारन कहती है यह शुरुवात इसी तरीके से होती है आज तुम्हें मारा है कल तुम्हारे बच्चों को मारेगा ब्रदर की वाइफ ने का कि हमारे बीच में मत पड़ो जो भी होगा हम देख लेंगे शारन अपने ब्रदर की बास आई वो कहती है तुम भी फादर की तरह हो उसे जोर से पंच मारती है थोड़ी देर में कैज उसे सहारा देने के लिए उसके घर आ जाता है वो रोकर कहती है कि मुझे जो सही लगा मैंने वही किया था उसके फादर उसकी मदर को मार रहे थे उसने पुलीस को बोला एक सही चीज़ की पर फिर भी उस इंसिटन के बाद उसकी फैमिले ने उसे एकसेप नहीं किया कि आज कहता है तुमने अपनी मदर को हेल्प करना चाहा इसमें तुमारा कोई भी फॉल्ट नहीं है अगली दिन शेरन काम पर थी एक क्रिमिनल को उसके ब्रदर के साथ उसने पकड़ा वो उसे समझाती है तुमारा ब्रदर अभी भी छोटा है उसे भी इस काम में मत धके लो तुमारे ब्रदर के बास एक चांस है वो अपने लाइफ सही से जी सकता है शैरन कभी-कभी अग्रेसिव है पर फिर भी लोगों का वो खैल रखती है उसकी कोवरकर को देखकर बहुत अच्छा लगा वो फिर कैज से मिलने के लिए आई कहती है मेरे मदर और फादर फेसे शादी कर रहे है उसे वहाँ जाना चाहिए या नहीं इस बात को लेकर वो ज़रा कन्फियूस थी कैज कहता है अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारे साथ आ सकता हूँ शैरन को भी आइडिया अच्छा लगा अज शैरन कैज के ड्रॉवरस में कुछ टॉइस देखती है उसने उसे इस टॉइस के बारे में पूछा तो कैज कहता है तुम्हें मेरी परसनल चीज़े नहीं देखनी चाहिए तो ज़रा गुस्सा हो कया था ये इस बात को जाने देते हैं और डेट पर आ जाते है चलते चलते एक जैस के बार के सामने आए शैरन ने नोटिस किया कैज इसमें बहुत इंटरस्टेड है तो उसे अंदर लेकर जाती है कैज का इस म्यूजिक पर बहुत कॉंसेंटरेशन था वो शैरन के साथ डांस करता है डांस के बाद वो खुद ट्रमपेट बजाने के लिए चला कया उसने एक बहुत ही ब्यूटिफुल सा सेशन किया ये बजाते हुए उसे फिर से अपने पास्ट की याद आ रही थी वो डिस्टब होकर यहां से बाहर आ गया शैरन कहती है तुम तो बहुत ही डालेंटेड हो बाहर की हुआ आ के या हमारी डिलेशन्शिप भी एक जूट है इसके बारे में कुछ भी बात नहीं करता और यहां से चला जाता है शैरन को अभी अब युसका नाम पता चला तो इसके बारे में उसने सर्च केए उसे पता चला कि ब्रीज़ पर जो हचसा हुआ था इस पर कैज भी था पर कैज का रियल नाम है स्टीवन मूवी के फर्स्ट में प्रीच पर शैरन न जिस आदमी को बचाया था ये स्टीवन ही था इस एक्सिडन में स्टीवन के साथ उसकी वाइफ और बेटा था इन दोनों की टेट हो गई थी शैरन फिर स्टीवन के वारे में और भी पता करने के लिए उसके घर बचली गए एक्सिडन के बाद स्टीवन कभी घर पर ही नहीं गया जो भी हुआ था इस सब की मेमरीज वो ब्लॉक करना चाहता था उसे अपनी वाइफ और बेटी की याद ना है इसलिए वो अकिला ही रहता है अगले दिन शैरन ने कॉल लगा कर स्टीवन को उससे मिलने के लिए बुलाया वो उसे सेमेटरी लेकर जाती है कहती है तुम्हारी वाइफ और बेटी की टेथ हो चुकी है तुम्हें इस बात को कंफरंट करना पड़ेगा स्टीवन इस बात को एकसेप नहीं करता और वहाँ से चला जाता है इन सब चीजों की वज़े से शैरन बहुत ही परिशान थी वो अगली दिन काम पर भी नहीं जाती है उसका कोवर कर उसे देखने के लिए आया वो कहता है कि तुम्हारी तबियत तो ठीक है तुम्हारी लाइफ में जो भी चल रहा है इसे जल से जल सौट आउट कर लो अगर तुम ऐसी रही तो जादा दिन तक में तुम्हारी ले कवर नहीं कर सकता उसके कोवर कर की वाइफ अ प्रिगनन थी अपने आने वाले बेटे के लिए उसे सही से काम करना है इस सिट्टी को क्राइम फ्री बनाना है शारून को बता चला कि जिस ओर लेडी के पास ठीवन जाता है वो एक्चुल में उसकी वाइफ की मदर है वो उससे मिलनी की लाई जो भी हुआ था इस सब के बारे में उसने उसे बात की उसकी मदर In-Law ने कहा एक्सिडंट के बाद उसने अपने आस पास एक वाल बना ली है वो किसी को भी अंदर नहीं आने देना चाहता उस एक्सिडंट के बारे में बात नहीं करना चाहता पर आशकल बहुत सारी चिज़ों में उसने चेंज किया था उसका घर अगर तुम देखोगी तो उसे renovate करने लग गया था वो तुमारे बैर में पढ़ चुका है एक अच्छी प्रोग्रेस है शारन कहती है इसायद मैंने उसे खो दिया मैं चाहती थी कि अपनी feelings को confront करे Mother-in-law कहती है जब सही time आएगा तो recover करेगा इसे हम हरी कर नहीं सकते है अब शारन के parents की marriage का time आ चुका था वो इसमें अकेली ही कई हम स्टीवन को देखते हैं यो cemetery आ चुका है वो अपनी वाइफ और बेटे के ग्रिव उपर गहता है मेरा सब कुछ लूट गया था एक सेगन में सब कुछ बरबात हो गया जिस दिन accident हुआ तब स्टीवन के बेटे का बड़े था ये family बहुत ही खुश थे इस पल को याद करता है उसके बेटे ने अपना toy स्टीवन पर वेका इसी वज़े से accident हुआ था स्टीवन को लगता है कि उसे गाड़ी slow चलानी चाहिए थी उसने regret किया कि अपनी family के साथ और भी times spent करना चाहिए था उसने realize किया उसकी wife और बेटा उससे खुश ही देखना चाहते वो ने बताता है कि मैं अब फिर से प्यार में हूँ मैं हमेशा तुम दोनों से भी बहुत प्यार करता रहूँगा अब वो अपनी bad और happy इन दोनों memories को नहीं भूलेगा अपनी आगे वाली life को उसने accept किया है इसी के parallel में शेरन जब parents के शादी के party में थी तो अपनी mother से मिली वो जाकर father से भी बात करना चाहती थी वो पुछती है क्या मैं अभी भी इस family का part बन सकती हो क्या आपको लगता है कि मुझे यहाँ होना चाहिए था फादर कहता है कि मुझे लगता है कि अब मेरी कोई भी पेटी नहीं है शारन रोते हुए नीशे आ गए सब लोग शारन के parents के बारे में उनकी memories बता रहे थे तो शारन भी एक share करती है उसने का मुझे सब bad memories ही याद आ रही थी पर हम जब family थे उसमें कुछ beautiful moments भी थे हम जब छोटे थे तो मैं और मेरा प्रदर एक दिन खेल रहे थे एक alien invasion का game था हमारे फादर हमारे पास आये उन्होंने हमें couch पर फेका और वो खोद भी alien जैसे आवाज निकालने लग गए वो दिन बहुत ही beautiful था ये story सुनकर उसके फादर उसकी मदर सब लोग रोने लग जाते है इसके बाद Sharon यहाँ से चली गई गर के बाद Stephen उसका wait कर रहा था Sharon पूछती कि तुम यहाँ कैसे कहता है कि तुमने मुझे invite किया था Sharon ने Stephen को sorry कहा वो कहती कि मुझे तुम्हें पूछ नहीं करना चाहिए था मुझे लग रहा था कि सब कुछ चीज़े perfect होनी चाहिए पर मैं गलत थी Sharon ने कहा मेरे parents ने मुझे accept नहीं किया Stephen कहता है कि यह उनका ही loss है तुम किसी के भी life में होना एक blessing की तरह है इस sweet सी बात सुनकर Sharon को रोना आने लग गया Stephen ने कहा कि मेरे wife और बेटे को देखने के लिए गया हुआ था मैंने उन्हें तुम्हारे बारे में कहा मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ Sharon ने उसे कले लगा लिया I love you कहा इसके बात ये दुनों गाड़ी में बेटे इस बात Stephen ट्राइव करता है उसके सारे फियर छोड़ कर वो life में आगे बढ़ना चाहता है अगर हम मूवी में देखे तो Sharon और Stephen इन दोनों का पास था जिसों भाग रहे थे finally इसे उन्होंने confront किया life में आगे बढ़ने के लिए एक दूसरे को उन्होंने help कि अपनी आगे आने वाली जिंदगी सही तरीके से शुरू कि इसी beautiful ending के साथ आज का वीडियो हम खतम करते अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर दीजेगा बहुत सारी movies लेकर आते रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को सब्स्राइब कर दीजे और बेल निटिविशन आइकों दावने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमोई के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिए